विद्यार्थी मित्र हो नमस्कार. मी L.D.Dhage आमच्या इनोव्हेटिव्ह व्ह्यू पब्लिकेशनच्या डिजिटल प्लॅटफॉर्मवर आपले हार्दिक हार्दिक स्वागत करतो. विद्यार्थी मित्र हो, आपणास माहीतच आहे की सध्या आपण MCQs ची टॉपिक निहाय व्हिडिओ सिरीज पाहत आहोत. मागील व्हिडिओमध्ये आपण युनिट क्रमांक 11 बेसिक WIRING प्रॅक्टिस यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. पुन्हा एकदा आज आपणासमोर आमच्या पब्लिकेशनचे लेक्चरर शेख हैदर सर घेऊन आले आहेत आपले बारावे युनिट WIRING INSTALLATION व EARTHING यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQ. विद्यार्थी मित्र हो, हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या ivvponline या youtube चॅनलला सबस्क्राईब करा. त्याचबरोबर बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करण्यास विसरू नका. चला तर मग पाहूयात आपले बारावे युनिट WIRING INSTALLATION व EARTHING यावरील MCQs.
पहला सवाल है, what is the minimum size of copper earth continuity conductor use in single phase domestic wiring as per BIS? यानी single phase earth continuity conductor में कॉपर कंडक्टर की साइज क्या होनी चाहिए एज पर BIS, यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के नियमानुसार। ठीक है, यहां पर है option number A 1.5 square millimetre, option number B 3.5 square millimetre, option number C है 2.5 स्क्वायर मिलीमीटर और ऑप्शन डी है 3 स्क्वायर मिलीमीटर। अब यहां पर क्वेश्चन किया गया है कॉपर कंडक्टर के बारे में। यहां पर जो भी इस्तेमाल किया कॉपर, और कभी-कभी हम अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर के लिए एल्यूमिनियम का भी इस्तेमाल करते हैं। अगर एल्यूमिनियम अगर रहा तो वहां पर अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर का BIS bureau of Indian standard के हिसाब से 2.5 स्क्वायर मिलीमीटर ये साइज होनी चाहिए। लेकिन यहां पर क्वेश्चन किया गया है कॉपर कंडक्टर के बारे में। किसके बारे में? कॉपर अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर के बारे में। और जब भी हम कॉपर कंडक्टर अगर इस्तेमाल करेंगे तो उसकी size as per bureau of Indian standard के हिसाब से 1.5 स्क्वायर मिलीमीटर होनी चाहिए। यानी यहां पर दिए वाले ऑप्शन में ऑप्शन नंबर ए 1.5 स्क्वायर मिलीमीटर ये सही आंसर होगा। अगला सवाल है where system earthing is done, यानी सिस्टम EARTHING हम कहां पर करते हैं और यानी सिस्टम EARTHING का एप्लीकेशन क्या है ये हमको बताना है। Option number A electroplating installation, option number B generating station, option number C small industrial installation और ऑप्शन नंबर डी है डोमेस्टिक WIRING INSTALLATION. अब यहां पर हमको क्वेश्चन किया गया है सिस्टम EARTHING के बारे में, यानी सिस्टम EARTHING हम कहां पर करते हैं। सिस्टम EARTHING का इस्तेमाल हम बड़े-बड़े और छोटे से छोटे सबस्टेशन और जनरेटिंग स्टेशन पर करते हैं।
इसे हम क्या, यानी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, जनरेटिंग स्टेशन। अगला सवाल है, how to control harmonic distortion in neutral connection as per I rules, यानी इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के हिसाब से हार्मोनिक डिस्टोरेशन न्यूट्रल में से किस तरह से हम कम करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है increasing conductor size, option number B है providing by plate earthing, option number C है earthing through impedance, option number D है प्रोवाइडिंग पैरेलल EARTHING. अब यहाँ पर हमको क्वेश्चन किया गया हार्मोनिक डिस्टोरेशन के बारे में, यानी हार्मोनिक डिस्टोरेशन न्यूट्रल कनेक्शन से हम किस तरह से, यानी कौन सी मेथड इस्तेमाल करके हम आपसे हार्मोनिक डिस्टोरेशन कम कर सकते हैं। हार्मोनिक डिस्टोरेशन का मतलब होता है मल्टीपल फंडामेंटल ऑफ फ्रीक्वेंसी, यानी जो हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, नॉर्मल हम इंडिया में फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितना है हमारे पास 50 हर्ट्ज, अब उससे मल्टीपल अगर थर्ड हार्मोनिक रहा है तो कितना वन फिफ्टी इंटू थ्री, मतलब 3 टाइम्स ऑफ मल्टीपल फ्रीक्वेंसी, यानी कितना होगा, इसको क्या कहते हैं हम हार्मोनिक डिस्टोरेशन। अब हार्मोनिक डिस्टोरेशन कम करने के लिए कहाँ से, न्यूट्रल से हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं EARTHING प्रोवाइड करते हैं थ्रू इंपिडेंस। अब यहाँ पर अगर हम स्टार कनेक्शन अगर दे रहे हैं, सपोज यहाँ पे हमारे पास ये स्टार कनेक्शन, अब यहाँ से जो न्यूट्रल पॉइंट आएगा, ये न्यूट्रल पॉइंट हम जब भी कनेक्ट करेंगे, ये डायरेक्ट कनेक्ट नहीं करते हुए हम यहाँ पर एक इंपिडेंस ऐड करें और उसको ग्राउंड करेंगे, या इस तरह से हम न्यूट्रल से हार्मोनिक कंटेंट कम कर सकते हैं। यानी यहाँ पर जो ऑप्शन दिया है उसमें से ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही आंसर होगा। क्या है option number C, earthing through impedance. जो भी EARTHING करेंगे डायरेक्टली ना कनेक्ट नहीं करते हुए क्या करेंगे, उसको इंपिडेंस ऐड करेंगे। अगला सवाल है how the earth resistance can be reduce, यानी अर्थ रेजिस्टेंस हम किस तरह से कम कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है increasing the length of electrode, option number B है reducing the pit depth of earthing, option number C है providing double earthing, option number D है decreasing the length of electrode. अब यहाँ पर हमको क्वेश्चन किया गया है how to reduce earth resistance, यानी अर्थ रेजिस्टेंस हम किस तरह से रिड्यूस करेंगे। अब अगर अर्थ रेजिस्टेंस हमको रिड्यूस करना है तो ऑप्शन नंबर ए क्या है, increasing the length of electrode. अगर लेंथ अगर इंक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, because R resistance R directly proportional to क्या रहता है, रो एल बाय ए, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेंथ पर रहता है, जितना लेंथ बढ़ेगा उतना रेजिस्टेंस बढ़ेगा। लेकिन हमको यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या करना है, कम करना है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, reducing the pit depth, reducing pit depth, यानी जो भी EARTHING का जो गड्ढा करे हमने उसकी अगर उसकी डिप्थ यानी जो खोलाई जमीन के अंदर है वो अगर कम करेंगे तो वहां पर प्रॉपर मॉइस्चर कंटेंट नहीं मिलेगा।
ऑप्शन नंबर सी है प्रोवाइडिंग डबल EARTHING. अगर डबल EARTHING प्रोवाइड करते या फिर एक से ज्यादा इलेक्ट्रोड का अगर इस्तेमाल करते और हम उसको पैरेलली कनेक्ट करते हैं तो आप अगर जब भी हम एक से ज्यादा इलेक्ट्रोड पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो टोटल जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो कम हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो सकता है, यानी सही आंसर ही है क्या, providing double earthing. Option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल है which WIRING INSTALLATION the system earthing is to be done, यानी कौन से टाइप के इंस्टॉलेशन में हम सिस्टम EARTHING का इस्तेमाल करेंगे। Option number A godown WIRING, option number B substation, option number D domestic WIRING, option number C commercial WIRING. अब यहाँ पर हमको क्वेश्चन किया गया है सिस्टम EARTHING हम कहाँ पर करते हैं। सिस्टम EARTHING हमने इससे पहले के क्वेश्चन में भी देखे हमने कि सिस्टम EARTHING का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, सबस्टेशन के लिए और जनरेटिंग स्टेशन के लिए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो बी है सबस्टेशन है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा सबस्टेशन। अगला सवाल है which principle the earth tester works, यानी अर्थ टेस्टर किस प्रिंसिपल पे काम करता है। ऑप्शन नंबर ए है fall of potential method, option number B है mutual induction, option number C है self induction, option number D है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। अब यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है what is the principle of earth resistance tester, यानी अर्थ रेजिस्टेंस टेस्टर, टेस्टर किस तत्व पे काम करता है। अर्थ रेजिस्टेंस टेस्टर ये है फॉल ऑफ पोटेंशियल मेथड, इस प्रिंसिपल पे काम करता है, यानी यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए इज सही answer, option number A fall of potential. अगला सवाल है which method of earth resistance measurement is illustrate, यानी यहाँ पर पूछा गया है किस मेथड का इस्तेमाल किया गया है अर्थ रेजिस्टेंस मेजरमेंट के लिए। Option number A fall of current, option number B है current dividing, option number C है fall of potential, option number D है पोटेंशियल डिवाइडिंग। अब यहाँ पर जो हमको यहाँ पे डायग्राम दिया वाला है, जो फिगर दिया मेंशन करे वाला है, यह मेथड है फॉल ऑफ पोटेंशियल। कौन सा है? फॉल ऑफ पोटेंशियल। यहाँ पर दिया वाला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी सही आंसर। अगला सवाल है which system earthing is different in utilization than equipment earthing, यानी इक्विपमेंट EARTHING यह सिस्टम EARTHING से किस तरह से अलग है। दोनों में यानी दोनों का डिफरेंस बताना है हमको, सिस्टम EARTHING और इक्विपमेंट EARTHING में इस दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है it protect humans only, option number B है it protect from all circuit fault. Option number C है it is connected to the non current carrying metal work. Option number D है it is associate with current carrying conductor. अब यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है कि why system earthing is different in utilization than equipment earthing, यानी सिस्टम EARTHING में क्या डिफरेंस है। सिस्टम EARTHING में जो भी देते हैं हम, हम इसको देते हैं किसके साथ, करंट कैरिंग कंडक्टर के साथ एक ऐड करते हैं, यानी it associate with current carrying conductor, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हुआ। अगला सवाल है what is the reason of supplying AC to the electrode of measuring earth resistance, यानी अर्थ रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए इलेक्ट्रोड को एसी करंट दिया जाता है, क्यों? Option number A provide electrostatic shield, option number B avoid the effect of electrolytic EMF interference, option number C है reduce the value of current in meter, option number D है protect the coil in the meter. अब यहाँ पर हम अर्थ रेजिस्टेंस इलेक्ट्रोड को एसी सप्लाई जब देते हैं उसकी वजह होती है इस to avoid the effect of electrolysis EMF interference, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हुआ। अगला सवाल है what is the effect if a person receive shock current of 20 milli ampere, यानी अगर किसी व्यक्ति को 20 मिली एम्पियर का करंट यानी शॉक लगता है तो उस पर क्या होगा, क्या परिणाम होगा, यानी इसके ऊपर क्या इफेक्ट होगा। Option number A painful shock, option number B no sensation, option number C heart conclusion, option number D become unconscious यानी बेहोश। अब यहाँ पर जब भी अगर किसी पर्सन को 20 मिली एम्पियर तक का अगर करंट यानी शॉक लगता है तो वो उसे पेनफुल होगा, यानी it receive a painful shock, यानी उसको पेनफुल शॉक लगेगा। यानी यहाँ पर दिया वाला ऑप्शन नंबर ए जो हमारा पास है सही आंसर होगा पेनफुल शॉक। अगला सवाल है which method is use to reduce earth resistance value in existence earth, यानी जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस है, यानी जो, जो हमने रेजिस्टेंस अर्थ रेजिस्टेंस हमने करके रखा हुआ है उसकी रेजिस्टेंस वैल्यू हम किस तरह से कम कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है keeping wet condition in earth pit always, option number B है increasing the length of electrode, option number C है adding more sand and charcoal in earth pit, option number D है increasing the diameter of the earth electrode. अब यहाँ पर दिया वाला क्वेश्चन में हमको ये सीधी सीधी बात मेंशन की है कि एग्जिस्टेंस अर्थ है, एग्जिस्टेंस मतलब जो अर्थ, अर्थ हम अर्थ रेजिस्टेंस किए थे ऑलरेडी एग्जिस्ट है, यानी नया क्वेश्चन नहीं कर रहे हम उसमें। तो यहाँ पर क्या हुआ, increasing the length of electrode कर सकती क्या? नहीं, पॉसिबल नहीं, क्योंकि इलेक्ट्रोड हमको ऐड करना नहीं है या निकालना नहीं है, ऑलरेडी एग्जिस्टेंस है। बाद में एडिंग सैंड और मोर सैंड Adding more sand and charcoal, sand रेत और हम कोयला उसमें भी ऐड नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी एग्जिस्टेंस है। उसके बाद में इंक्रीजिंग द डायमीटर वो भी नहीं कर सकते। फिर क्या कर सकते, keeping wet condition in earth pit always. जो भी अर्थ हमने रेजिस्टेंस के लिए हमने जो भी EARTHING की गई है वो EARTHING को क्या करना है, प्रॉपरली प्रॉपर टाइम पर वेट यानी गीला करते रहना है। हमें प्रॉपर, प्रॉपर कंडीशन और प्रॉपर क्वांटिटी में क्या देना है, वाटर प्रोवाइड करते रहना है। यानी यहाँ पर कंटिन्यूसली क्या होगा, मॉइस्चर जितना मेंटेन रहेगा उतनी अमाउंट में अर्थ रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होते जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर हुआ option number A, keeping wet condition in earth pit always. अगला सवाल है गुड अर्थ कंटिन्यूटी एम्प्लाइज, यानी अच्छी अर्थ कंटिन्यूटी क्या दर्शाता है। Option A high resistance, option number B low resistance, option number C open resistance, option number D low resistance. अब जब भी अगर हम अर्थ रेजिस्टेंस की अगर बात करते हैं, अगर अच्छे से अच्छा अगर अर्थ रेजिस्टेंस अगर हम ब-, बताना है तो उसकी वैल्यू उतनी कम होनी चाहिए। जितनी वैल्यू अगर कम रहेगा उतने लार्जर अमाउंट और जल्दी से क्या होगा, लीकेज करंट डाइवर्ट होगा टुवर्ड ग्राउंड यानी जमीन की तरफ। हम प्रोटेक्शन के लिए क्या करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, इसलिए उसका जो रेजिस्टेंस होना ऑलवेज जितना चाहे पॉसिबल हो सके उतना कम करते आने को ना। इसलिए यहाँ पर गुड अर्थ कंटिन्यूटी का मतलब होगा लो से लो रेजिस्टेंस, यानी होगा option number D low resistance. अगला सवाल है what is the megger reading in dead short wiring installation. Dead short wiring installation में मेगर की रीडिंग क्या होनी चाहिए। अब यहाँ पर क्या मेंशन किया, डेड शॉर्ट। अब शॉर्ट सर्किट कंडीशन है तो जब भी अगर शॉर्ट सर्किट कंडीशन रहेगा तो वहां पर रेजिस्टेंस की वैल्यू जीरो हो जाएगी। कितने हो जाएंगे, जीरो। और हम जब भी अगर मेगर का अगर रेजिस्टेंस हम, रेजिस्टेंस हम क्या करते हैं, स्पेसिफाइड करते हैं, तो क्या में करते हैं, मेगा ओम में। जैसा ऑलरेडी यहाँ पर एग्जांपल ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर ए क्या है 1 mega ohm, option number B क्या है 0 मेगा ओम, ऑप्शन नंबर सी क्या है 500 मेगा ओम, ऑप्शन नंबर डी क्या है इन्फिनिटी। अगर ओपन सर्किट की बात होती तो यहाँ पर आंसर डी ऑप्शन हमारा सही आंसर हो जाता है इन्फिनिटी। किसकी बात होती, अगर ओपन सर्किट की बात होती तो। लेकिन यहाँ पर डेड शॉर्ट सर्किट क्या हो रहा है, डेड शॉर्ट वायरिंग मतलब शॉर्ट सर्किट की बात की है। शॉर्ट सर्किट में रेजिस्टेंस कितना होगा, 0 ओहम, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B 0 mega ohm. अगला सवाल है what is the formula to find voltage drop in AC single phase wiring circuit. AC single phase wiring circuit में वोल्टेज ड्रॉप निकालने के लिए क्या कौन सा फार्मूला हम इस्तेमाल करेंगे। Option number A voltage drop equal to I square R volt, option number B voltage drop equal to I into R volt, option number C voltage drop is equal to I divide by R volt, option number D voltage drop equal to I R divide by 2 volt. अब यहाँ पर जब भी अगर हम किसी भी रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर वोल्टेज ड्रॉप अगर हमको फाइंड करना है, सपोज कोई लोड है या फिर कोई रेजिस्टेंस है या फिर कोई भी इंस्टॉलेशन सिस्टम है, तो हम यहाँ का अगर यहाँ का पर्टिकुलर ये कंडीशन का अगर हमको क्या करना है, वोल्टेज ड्रॉप फाइंड करना है तो हमको देखना पड़ेगा इसमें से जाने वाला करंट की अमाउंट क्या है, वहां का ही और इसके अक्रॉस इसके रेजिस्टेंस की वैल्यू, यानी प्रोडक्ट ऑफ क्या होगा हमारा आई इंटू आर, क्या होगा आई इंटू आर, और इसका जो यूनिट आएगा क्या आएगा हमारे पास वोल्ट, क्या आएगा वोल्ट। तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए में कहाँ पे देख रहा हमको option number A I square R गलत होगा, option number B voltage drop I into R, क्या होगा आई इंटू आर, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B voltage drop is equal to I into R volt. अगला सवाल है what is the advantage of crimping, यानी क्रिपिंग का फायदा क्या है। Option number A gives a neat appearance, option number B reduce load current, option number C easy to replace, option number D avoid loose connection. Crimping का मतलब होता है हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पर लूज कनेक्शन और लूज कनेक्शन की वजह से होने वाला हीट जनरेट, स्पार्किंग, ये सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं, टर्मिनल को क्रिपिंग करते हैं। और क्रिपिंग यहाँ पर दिया वाला ऑप्शन में है अवॉइड लूज कनेक्शन, सही आंसर। यानी क्रिपिंग का फायदा क्या होगा, क्रिपिंग का एडवांटेज ये होगा avoid loose connection, option number D सही आंसर। अगला सवाल है what is the maximum permissible load for power sub circuit as per I rules, यानी इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के हिसाब से maximum permissible load power sub circuit पे कितना होना चाहिए। Option number A 800 watt, option number B 1500 watt, option number C 3000 watt, option number D 2000 watt. अब पावर सब सर्किट की बात करें तो पावर सब सर्किट पर मैक्सिमम लोड कैपेसिटी ये 3000 वैट से ऊपर नहीं होनी चाहिए। पावर सब सर्किट का इस्तेमाल हम जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, अ, गीजर, हीटर, मिक्सर या फ्रिज या कि-, किचन या फिर कभी-कभी बाथरूम टॉयलेट्स में हम गीजर के लिए भी उसका इस्तेमाल करते हैं, हीटर के, हीटर के लिए इस्तेमाल करते हैं, एसी के लिए इस्तेमाल करते हैं, एयर, एसी यानी एयर कंडीशन के लिए। तो ऐसे सब सर्किट की power carrying capacity maximum limit कितना होना है, 3000 वैट, इससे ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल है what is the reason of lamp glowing dim and motor running slow in domestic wiring circuit, यानी यहाँ पर अगर किसी डोमेस्टिक INSTALLATION यानी घरगुती INSTALLATION में लैंप अगर स्लो चल, चल रहा है, यानी ग्लो जो हो रहा है वो कैसा रहा है, उसकी लाइट इंटेंसिटी कम हो गई है, और अगर कोई मोटर रन हो रही है तो उसकी स्पीड क्या हो गई, स्लो हो गई, तो इसका रीजन क्या है। ऑप्शन नंबर ए है open circuit in the neutral line, option number B है ओ short circuit between two conductors, option number C है open circuit in earth conductor, option number D है high value series resistance fault. अब यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है what is the reason of lamp glowing dim, यानी ये क्या वजह है कि जो लैंप क्या हो रहा है, ग्लो हो रहा है लेकिन डिम हो रहा है, मोटर रन हो रही है लेकिन क्या हो रही है, स्लो हो रही है। अगर option number A open circuit की बात करें तो क्या होगा, ओपन सर्किट अगर होगा तो लैंप ग्लो नहीं होगा और मोटर रन नहीं होगा क्योंकि उसका सर्किट कंप्लीट ही नहीं होगा। अगर शॉर्ट सर्किट अगर होगा तो उसकी लाइट इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, डार्क रहेगा और ज़्यादा इंटेंसिटी से क्या होगा, लैंप ग्लो होगा, तो ये भी गलत आंसर होगा। अगर ओपन सर्किट है तो यहाँ पर ये भी गलत आंसर होगा। अगर हाई वैल्यू रेजिस्टेंस अगर सीरीज में अगर ऐड हो रहा है तो उसके अक्रॉस मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप होगा क्योंकि हायर वैल्यू रेजिस्टेंस है और कुछ बचे हुआ रिमेनिंग वोल्टेज कहाँ पे जाएगा, कहाँ पे, लैंप और मोटर के लिए। इसलिए मोटर और लैंप को जो रेटेड वोल्टेज है, रेटेड वोल्टेज से कम वोल्टेज मिलेगा और कम वोल्टेज मिलता है तो लैंप हमारा डिम ग्लो होगा और जो मोटर रन होंगे वो क्या होंगे, स्लो रन होंगे। तो यहाँ पर होगा option number D high value series resistance fault, ये सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
तर विद्यार्थी मित्र हो, अशा प्रकारे आज आपण युनिट क्रमांक 12 WIRING INSTALLATION व EARTHING या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. पुढील व्हिडिओमध्ये आपण युनिट क्रमांक 13 इल्युमिनेशन या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहणार आहोत. तेव्हा भेटूयात डे आफ्टर टुमारो एका नवीन माहितीसह. हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या ivvponline या youtube चॅनलला सबस्क्राईब करा. बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करा जेणेकरून नवनवीन व्हिडिओची माहिती आपणास मिळेल. धन्यवाद.